नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। Supreme Court के फैसलों के ऊपर सवाल तो उठते रहते हैं, लेकिन सवाल और ज्यादा गंभीर हो जाता है जब Supreme Court में जजों के फैसले आपस में ही उलझे हुए दिखाई पड़ते हैं और जजों के फैसलों में कंट्राडिक्शन, विरोधाभास दिखता है और उन फैसलों का इस्तेमाल राजनीतिक हथियार के तौर पर किया जाता है। ऐसा ही एक मामला है Bilkis Bano Case. यह मामला गुजरात दंगों से जुड़ा हुआ है। मामला गंभीर है, उसमें रेप और मर्डर का मामला हुआ था। इसकी सीबीआई जांच हुई और दोषी पाया गया ग्यारह लोगों को, जिसे आजीवन कारावास की सजा भी सुनाई गई। लेकिन यह मामला राजनीतिक रंग ले चुका था। Supreme Court, हाई कोर्ट, सरकारों के बीच टकराव से गुजरता हुआ फिर से एक Supreme Court का फैसला आया और कांग्रेस के साथ साथ वामपंथी पार्टियों को एक हथियार दिया, जिससे कि भारतीय जनता पार्टी मोदी सरकार के ऊपर हमला किया जा सके। Supreme Court ने अपने ही फैसले को पलटा, पिछले फैसले पर सवाल उठाया। दो जजों ने पिछले दो जजों के फैसले को पलटा है। ये बड़ी बात है, क्योंकि पहले के दो जज और बाद में अगर बेंच बदले जाते हैं, बढ़ाए जाते हैं, तीन बेंच में पांच जजों के बेंच में फैसला होता है, तो ये बड़ी बात नहीं मानी जाती है। लेकिन फिर भी अगर तीन महीने के अंदर एक ही मामले पर दो फैसला आए, दोनों में दो ही जज हों, तो फिर सवाल तो उठता है कि आखिरकार तीन महीने के दौरान क्या हुआ और अगले तीन महीनों तक उस फैसले पर बैठे रहने की वजह क्या थी, और फिर ऐसे समय में वो फैसला आया जिससे जुड़ा हुआ था और जिस मामले से ये जुड़ा था उस मामले की अभी चर्चा हो रही है। बात भव्य राम मंदिर की है, बात भव्य राम मंदिर बनाने के उस आंदोलन की है जिसके आंदोलन करने वाले लोग, जिसमें कार सेवकों की गोधरा में हत्या कर दी जाती है, आग लगा दी जाती है, पूरी की पूरी ट्रेन की बॉगी जला दी जाती है। उसके बाद एक दंगा होता है और उस दंगे में कुछ घटनाएं होती है। उस घटना में से एक Bilkis Bano प्रकरण भी है। अब इस पूरे क्रोनोलॉजी को समझिए और इसके फैसलों को समझिए, तब पता चलेगा कि Supreme Court ने जो फैसला सुनाया है, क्या वो न्याय की मांग थी या वो लोगों की मांग थी या वो एक खास विशेष वर्ग को खुश करने के लिए थी या फिर विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच अपने फैसलों में बैलेंस करने की कोशिश थी, क्योंकि ये मामला गंभीर है, सवाल कई खड़े हो रहे हैं, तो इसलिए इसकी चर्चा एक एक करके की जानी चाहिए कि यह फैसला है क्या और क्यों ऐसा फैसला आया है। Bilkis Bano मामले में गुजरात सरकार ने एक फैसला 15 अगस्त 2022 को लिया कि 11 जो दोषी करार दिए हुए सजा भुगत रहे लोग हैं, उन लोगों को सजा से छूट दी जाए, यानी 15 साल से ज्यादा वो सजा भुगत चुके हैं, अब उसे छूट देनी चाहिए और उसकी रिहाई हो गई। लेकिन ये रिहाई क्यों हुई, इसमें भी गुजरात सरकार का केवल अपना फैसला नहीं था, क्योंकि इसमें जो दोषी थे, एक राधेश्याम शाह, उसने इसके लिए याचिकाएं दायर की थी। सबसे पहले याचिका दायर की गई गुजरात हाई कोर्ट के अंदर कि अगर गुजरात सरकार ने 1992 में एक Remission पॉलिसी बनाया है, किसी भी को सजा जो मिली हुई है, अपराधी है, उसको सजा से छूट दी जा सकती है उसके व्यवहार को देखकर, क्योंकि ये व्यवहार तय होता है कि किसी को अगर मौत की सजा नहीं दी गई है तो उसके अंदर सुधार की गुंजाइश है, और अगर सुधार की गुंजाइश है तो थ्योरी ऑफ जस्टिस यही कहता है कि उसके सुधार कितने सालों में हुए हैं ये एडमिनिस्ट्रेशन तय करेगा। ये इन्वेस्टिगेशन का मामला है और ये सरकार अपने एडमिनिस्ट्रेशन का इस्तेमाल करके उसकी सजा में छूट दे सकती है। इसलिए राधेश्याम शाह ने सबसे पहले गुजरात हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया कि हमारे मामले पर सुनवाई होनी चाहिए, लेकिन गुजरात हाईकोर्ट ने कहा कि ये हमारे ज्यूरिसडिक्शन में नहीं आता है, क्योंकि इन आरोपी जो उस समय आरोपी थे इसके लिए ट्रायल महाराष्ट्र में किया गया था, बॉम्बे हाईकोर्ट में सजा हुई थी, स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने पहले सजा दी, बॉम्बे हाईकोर्ट ने सजा दी और आगे तक उन्हें आजीवन कारावास की ही सजा रही। फांसी की मांग उस समय भी की जा रही थी, फांसी नहीं दी गई, इन लोगों को आजीवन कारावास की सजा दी गई थी। और इसीलिए जब गुजरात हाईकोर्ट ने कहा कि हमारे लिए ये महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि महत्वपूर्ण ये है कि ये हमारे ज्यूरिसडिक्शन में आता है या नहीं, इसलिए इस याचिका को खारिज कर दिया गया। इसके बाद ये याचिका Supreme Court में पहुंचा। राधेश्याम शाह Supreme Court पहुंचे और उन्होंने कहा कि हमारे ऊपर कंफ्यूजन है, हमने महाराष्ट्र सरकार के पास अपनी अपील रखी, गुजरात सरकार के पास अपील रखी, ये कंफ्यूजन दोनों सरकारें आपस में क्रिएट किए हुए है कि ये हमारा अधिकार नहीं है, ये हमारा अधिकार नहीं है। हालांकि महाराष्ट्र सरकार ने उस समय, ये मामला 2019-20 का है, उस समय महाराष्ट्र की सरकार ने याचिका खारिज कर दी थी। गुजरात की सरकार ये कंफ्यूजन में थी कि हमारा ये मामला हो सकता है कि नहीं, हम ऑथराइज्ड हैं कि नहीं, इसलिए हाईकोर्ट गए। हाईकोर्ट ने भी जुरिस्डिक्शन का हवाला दिया। अब Supreme Court में आए हुए हैं। Supreme Court में इस मामले की सुनवाई हुई और सुनवाई दो जजों की बेंच में हुई, जिसमें एक जज Justice Ajay Rastogi, दूसरे Justices Vikram Nath थे। दोनों ने इस मामले की सुनवाई की और दोनों पक्ष की बात सुनी, सरकार के तरफ से भी और फिर राधेश्याम शाह के तरफ से भी। इस मामले की सुनवाई चली और 13 मई 2022 को Supreme Court के इन दो जजों ने एक फैसला सुनाया, जिसमें कहा ट्रायल की बात अलग है, कन्विक्शन की बात अलग है, घटना तो गुजरात में ही हुई है। अगर घटना गुजरात में घटी है, सजा गुजरात में हो रही है, तो फिर इन लोगों को गुजरात सरकार से अपील करना चाहिए। एप्रोप्रिएट स्टेट गवर्नमेंट इसमें गुजरात सरकार है। अब गुजरात सरकार को Supreme Court ने आदेश दिया कि Remission पॉलिसी उन्नीस सौ बानवे के तहत आप दो महीने के अंदर इनकी याचिका पर फैसला लें। अब फैसला क्या होगा, ये एडमिनिस्ट्रेटिव है, ये गवर्नमेंट का फैसला है, इसलिए Supreme Court इस पर कुछ नहीं कह सकते। लेकिन Supreme Court के दो जजों ने यह जरूर कहा कि ये फैसला दो महीने के भीतर गुजरात सरकार को लेना है और उचित सरकार जो इस पर फैसला ले सकती है, ये महाराष्ट्र नहीं बल्कि गुजरात की सरकार है। अब उसके बाद गुजरात की सरकार ने फैसला लेना शुरू किया और 15 अगस्त 2022 को इन 11 अपराधियों को सजा में छूट दी गई जो 15 साल से ज्यादा सजा भुगत चुके थे। इसके बाद पूरे देश में इसके लेकर प्रोटेस्ट हुआ। भारतीय जनता पार्टी विरोधी पार्टियों ने को एक हथियार मिला। इन लोगों ने हंगामा खड़ा करना शुरू किया कि कैसे कोई सरकार किसी रेप के विक्टिम को मर्डर चार्जेस पर लगा है उसे सजा में छूट दे सकती है। ये राजनीतिक बवाल था, लेकिन इस राजनीतिक बवाल से कुछ होने वाला नहीं था, इसलिए फिर से Supreme Court का दरवाजा खटखटाया गया। पहले Bilkis Bano Supreme Court पहुंचती है और वो फिर एक रिव्यू पिटीशन डालती है अजय रस्तोगी और विक्रम नाथ के बेंच में। वहां पर रिव्यू पिटीशन पर सुनवाई हुई और उसके बाद इन दोनों जजों ने Bilkis Bano के रिव्यू पिटीशन को खारिज कर दिया। यह 17 दिसंबर 2022 का मामला है। उसके बाद Bilkis Bano चुप हो गई, इनके पास कोई आधार नहीं बचा क्योंकि रिव्यू पिटीशन भी खारिज हो चुका था। अब एक नया तरीका डेवलप किया गया कि अगर रिव्यू के बाद क्यूरेटिव पिटीशन भी डालते हैं तभी भी वो पिटीशन खारिज ही होगी। तो एक नया रास्ता जनहित याचिका का बचता है, जिसमें एक के बाद एक, एक के बाद एक जनहित याचिकाएं दायर करो, जैसे कि ईडी के खिलाफ की जाती है, जैसे सीबीआई के खिलाफ की जाती है, उनकी ताकतों के शक्तियों के खिलाफ की जाती है। 14 पार्टियां एक हो जाती है। जिस तरीके से सोशल एक्टिविज्म के नाम पर 250 से ज्यादा याचिकाएं दायर की गई ईडी के ताकतों के खिलाफ कि उसे गिरफ्तारी का अधिकार न दिया जाए, उसी तरीके से पीआईएल दायर किया गया Supreme Court के अंदर। पीआईएल एक नहीं बल्कि कई थे। उसमें कम्युनिस्ट पार्टी के पूर्व सांसद Subhashini Ali, महुआ मोइत्रा जो टीएमसी के पूर्व सांसद, अभी उनको बर्खास्त किया गया है क्योंकि उनके आचार विचार में गड़बड़ियां पाई गई, उन्होंने संसद में पैसे लेकर सवाल किए। अब वो सांसद नहीं है लेकिन उस समय सांसद थी। इन लोगों के अलावा कुछ पत्रकार थे, स्वतंत्र पत्रकार, कुछ अधिकारी जो पूर्व अधिकारी कहे जाते हैं। इन लोगों ने जो एनजीओ बना रखे हैं, उस एनजीओ के भरण पोषण के लिए जो कांग्रेस की सरकारें पैसा देती रही, आज बंद हो गई है। तो अब इनकी बौखलाहट होती है कि कैसे भी उन सरकारों को बदनाम करो जो भारतीय जनता पार्टी की है। और यहां तो गुजरात का मामला था जहां से अमित शाह और पीएम मोदी दोनों आते हैं, और ये मामला भी पीएम मोदी जब उस समय गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे उस समय का है। तो और इनके लिए एक राजनीतिक मामला बना जिस पर फैसला जरूरी था कि गुजरात सरकार के 15 अगस्त 2022 के फैसले को, आदेश को खारिज करवाना किसी न किसी तरीके से जरूरी है। और उसके बाद इस इन याचिकाओं के ऊपर सुनवाई शुरू होती है। हालांकि शुरुआती दौर में जो जस्टिस नागरत्ने और Justice Ujjal Bhuyan, जिनकी पीठ ने आज फैसला सुनाया है, उन दोनों ने इन याचिकाओं पर सवाल खड़े किए, क्योंकि इसमें ASG Raju और दूसरे जो पिटिशनर के तरफ से वकील थे, इन लोगों में बहस हुई और कहा गया कि अगर क्रिमिनल केसेस में अलग-अलग जगहों से अलग-अलग लोग जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, यानी कि राजनीतिक कार्यकर्ता हैं, नेता हैं और सोशल एक्टिविस्ट हैं, ये लोग याचिकाएं दायर करने लगे तो Supreme Court में याचिकाओं की बाढ़ आ जाएगी। ये तो हर व्यक्ति दूसरे के लिए याचिका दायर करेगा। इसमें जो व्यक्ति याचिका दायर किया है उसका Bilkis Bano Case से कोई लेना देना नहीं है, दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, यह याचिका बेकार है। लेकिन फिर भी नोटिस जारी की गई। इन दोनों ने नोटिस जारी किया, केस की सुनवाई हुई और स्मार्ट तरीके से फिर से एक पिटीशन इसी बेंच में दिलवाई गई Bilkis Bano के माध्यम से। अब तो जो पीड़ित है वही याचिकाकर्ता हो गई, तो इन पीआईएल वालों की खारिज भी किया जाए तभी भी सुनवाई चलेगी। उसके बाद यह सुनवाई चली, 11 दिनों तक सुनवाई चलती रही, दोनों तरफ से बहस हुए और 12 अक्टूबर को ये जो याचिका दी गई थी इस पर सुनवाई करके आदेश को सुरक्षित रखा गया। 12 अक्टूबर को उसके बाद इंतजार किया गया 3 महीने का। अब 3 महीने के बाद एक फैसला आता है और उस फैसले में कहा जाता है कि गुजरात सरकार उपयुक्त सरकार नहीं है उन दोषियों के सजा में छूट देने लायक, क्योंकि ये मामला पहले भी दोषियों को सजा देने वाले स्टेट को लेकर था। अब भी इस फैसले में यह नहीं कहा गया कि दोषियों के सजा में मुक्ति नहीं मिल सकती, यह रेयरेस्ट ऑफ the rare मामला है, क्योंकि जो ASG Raju थे या फिर जो कि ये जो दोष आरोप को छूट देने वाले लोग हैं, इन ग्यारह लोगों के तरफ से जो वकील लूथरा थे, इन लोगों ने कहा था, इन्होंने जजों को बार-बार यह कहा था कि ये रेयरेस्ट ऑफ the rare मामला तो Supreme Court ने भी नहीं माना, न स्पेशल कोर्ट सीबीआई ने माना, न बॉम्बे हाई कोर्ट ने माना। इन सब ने इन लोगों को फांसी की सजा नहीं दी, बल्कि आजीवन कारावास दिया। और आजीवन कारावास में तो सुधार की गुंजाइश होती है, इसीलिए ये पॉलिसी भी लाई गई है कि किसी के सजा में छूट दी जा सकती है। ये सारे मामले चले, लेकिन फैसला वही आना था, क्योंकि ये जनवरी का महीना है, आठ जनवरी है, बाईस जनवरी को भव्य राम मंदिर बनने हैं और प्राण प्रतिष्ठा होना है वहां पर। इस समय मामला गंभीर है और अभी सबसे बड़ा सवाल जो उठ रहा है इस बीच, ये Supreme Court के उस फैसले पर जिसमें Supreme Court ने बाबरी मस्जिद के विध्वंस के बाद उस जमीन को राम मंदिर के लिए दे दिया था। हर जगह सोशल मीडिया में भी ये सवाल उठ रहे हैं, कहीं न कहीं बैलेंस करना है ऐसा लगता है, क्योंकि Supreme Court ने पूरे मामले में जो बात कही है वो राज्य कौन सी उपयुक्त है इस सजा में छूट देने के लिए, इसी पर सवाल अटका रहा और इसी पर फैसला आया कि गुजरात सरकार को अथॉरिटी नहीं है, जबकि पिछली बार भी Supreme Court ने ही कहा था गुजरात सरकार को ही अथॉरिटी है, महाराष्ट्र सरकार को नहीं। कहा क्या गया कि उस समय फैक्ट छिपाए गए थे। कौन से फैक्ट छिपाए गए थे? क्या उस समय तत्कालीन बेंच में Justice Ajay Rastogi और Justice Vikram Nath को यह नहीं बताया गया था कि इस घटना को अंजाम दिया गया था गुजरात में, इसे परिस्थितियों बस वहां से ट्रांसफर किया गया महाराष्ट्र में जांच के लिए, क्योंकि उस समय जो सरकार थी केंद्र में उसे लगता था गुजरात में इसमें स्वच्छ और निष्पक्ष स्वतंत्र तरीके से जांच नहीं हो सकती, सीबीआई के हवाले किया गया था। महाराष्ट्र में इसका ट्रायल चला और वहीं पर सजा भी हुई। लेकिन अजय रस्तोगी और विक्रम नाथ ने भी यह कहा था कि ट्रायल अपनी जगह है, घटना अपनी जगह है, एक क्रिमिनल केस है, घटना जहां पर घटी है, जहां सजा भुगता जा रहा है, उस सरकार को ही यह अधिकार है। तो अब यह अधिकार कैसे बदल गया? अब उपयुक्त कैसे नहीं रही। अब ये गुजरात सरकार पर सवाल क्यों उठाया गया, अभी भी ये सवाल जिंदा है। हालांकि ये जो Supreme Court का फैसला है कुछ समय के लिए खुशी दे सकती है। प्रियंका वाड्रा कह सकती है न्याय की जीत हुई है, brinda karat कह सकती है न्याय की जीत हुई है, और ये लोग उठा सकते हैं कि पीएम मोदी के ये महिला समर्थक महिलाओं के हितों में जो काम करने का की बात करते हैं उस पर से पर्दा उठ गया है, राजनीतिक हथियार बना सकते हैं। लेकिन अभी भी इस फैसले में कहा गया है कि गुजरात सरकार अपने आदेश के बाद अब फिर से इस पर रिव्यू पिटीशन डाल सकती है। गुजरात सरकार इतने जल्दी इस फैसले से हारेगी नहीं। उन लोगों को जिसे इतने सालों बाद, 15 साल जेल में रहने के बाद सरकार को लगा कि ये सुधर गए हैं, उसको छूट दी गई। अब सरकार के इस फैसले पर Supreme Court में दो बार कंट्राडिक्टरी फैसले कैसे आ सकते हैं, अभी भी ये सवाल जिंदा है, क्रोनोलॉजी सामने है। और फिर ये लगता है कि क्या Supreme Court न्याय के लिए फैसला देती है या फिर लोगों की प्रतिक्रिया खास वर्ग को खुश करने और किस खास पार्टियों को खुश करने के लिए फैसले होते हैं। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।